आप सभी को Geeta Arya का नमस्कार। मैं गीता आप सभी का स्वागत करती हूँ Geeta Arya Creations में। आज की वीडियो में हम इस जो बेबी स्वेटर हम बना रहे हैं, इसके तीन पार्ट ऑलरेडी मैं रिलीज़ कर चुकी हूँ। फर्स्ट में हमने इसका योक बनाया था, सेकंड में स्लीव, थर्ड में हमने इसका बॉडी पार्ट और किस तरह से हमें स्टिच करना है ये सीखा है। इस फोर्थ में हम इसकी आउटलाइन करेंगे और साथ ही इसकी बटनिंग भी करेंगे, इसको पूरी कंप्लीट फिनिश लुक देंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ली है ये वर्धमान की बेबी सॉफ्ट यार्न ली है और इसका जो नंबर है ये वन एट है, इसमें तो एक ही नंबर रहता है वाइट में। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना कि किस तरह से हम इसकी आउटलाइन करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक स्लिप नॉट ली हमने, इस तरह से बना ली है। फर्स्ट स्टार्टिंग के इसमें से हम क्रोशिया निकालेंगे। आठ नंबर का क्रोशिया ले रही हूँ, फोर एम एम का इसके लिए। ये नोट हमने ली और इस नोट को इसमें से निकाल लेंगे और इसको थोड़ा सा यहाँ टाइट कर लेंगे। बाद में इसकी हम एंड में फिनिशिंग करेंगे। इसका ये जो नेक्स्ट चैन है वी लेक, ये जो बनाए थे हमने कॉर्नर, इसके यहाँ से लेने के बाद एक बार क्रोशिया यहाँ से निकालेंगे और बैक वाले से इस तरह निकाल देंगे। फिर नेक्स्ट में लेंगे और इसको यहाँ से निकाल देंगे। इसी तरह करते हुए हम ये कंप्लीट करेंगे आगे भी। ये इस तरह से अब हम कंप्लीट करते हुए यहाँ एंड तक आ गए हैं। अब ये देखिए एक लास्ट भी बचा है हमारा यहाँ पर और इसमें से भी हमने इस तरह निकाल दिया। अब ये जो कॉर्नर है यहाँ पर भी हम लेंगे, बिल्कुल एक स्लिप नॉट लेंगे इसी तरह और फिर यहाँ से टर्न कर जाएंगे और पूरे नेक में यहाँ भी हम आउटलाइन देंगे इसी तरह से जिस तरह ये करते आज चले आ रहे हैं। और यहाँ पर आते हैं, फिर यहाँ का टर्निंग आपको बताती हूँ और फिर यहाँ तक इस तरह पूरा हम कंप्लीट करेंगे इसकी आउटलाइन। आप ना तो इसे बहुत ज़्यादा टाइट बनाएं ना ज़्यादा लूज़। एक मोटा नंबर मैंने क्रोशिया लिया है आठ नंबर, आप नाइन भी ले सकते हो लेकिन एट लेने से आपकी परफेक्ट आएगी इस तरह से। तो इसमें अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ पर लिया, अब हम एक नेक्स्ट में लेंगे, नेक्स्ट में लेके फिर यहाँ पर इसी तरह से लेंगे और फिर इधर नेक्स्ट में इस तरह करते हुए ये नेक की भी हम कंप्लीट करेंगे पूरी आउटलाइन। ये देखिए इस तरह नेक्स्ट में लेंगे ये इस तरह से हम यहाँ पर टर्न आ गए हैं। एक तो हम इस तरह से यहाँ टर्न आ सकते हैं और एक हम यहाँ पर दो बार करके भी हम इधर टर्न हो सकते हैं, लेकिन ये भी बहुत सुंदर लग रहा है। हम इसे इसी तरह ही करेंगे, यहाँ से टर्न करते हैं और टर्न करके फिर नेक्स्ट में आगे इसी तरह बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। हर चैन स्टिच में से एक बार लेते हुए ये हम कंप्लीट करेंगे। और ये पूरा नेक करने के बाद जब मैं यहाँ पर आऊँगी, ये पूरा इसी तरह से राउंड कंप्लीट करते हुए यहाँ पर आते हैं। फिर यहाँ आकर मैं बताती हूँ कि आगे हम किस तरह से बढ़ते जाएंगे। ये हम कॉर्नर पर आ गए हैं, बिल्कुल यहाँ से जो हमने टर्न लिया था और ये पूरा कंप्लीट करते हुए ये नेक के दूसरे पार्ट में आए हैं लेफ़्ट साइड। इसमें भी हम एंड वाले में एक बार फिर से लेंगे इसी तरह और लेने के बाद हम इधर टर्न कर जाएंगे। अब ये हम इधर से बनाना स्टार्ट कर देंगे। देखिए इस तरह ये जो सभी हमारे वी हैं उनमें से लेते हुए ये कंप्लीट करेंगे और इसे बहुत टाइट हाथ से नहीं, ना ज़्यादा लूज से, नॉर्मल हैंड से बनाते हुए ये पूरा करेंगे। देखिए इस तरह से हमने यहाँ से स्टार्ट किया था और ये नेक के इसी तरह आते हुए पूरा कंप्लीट करते हुए यहाँ पर और इसके डाउन पार्ट में और यहाँ पर आकर कंप्लीट करेंगे और साथ ही स्लीव्स में भी इसी तरह करेंगे। तो चलिए कंप्लीट कर लेते हैं इसे। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारा ये बेबी का स्वेटर रेडी हो गया है, जो हमने क्रिसमस के लिए जैकेट बनाई है। देखिए आउटलाइन पूरी कंप्लीट हो गई है और साथ ही इसमें बटनिंग की है। बटनिंग नॉर्मल नॉर्मल लगाए हैं ताकि बेबी को चुभे वगैरह ना। तो इस तरह से कंप्लीट हुआ है। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। बिल्कुल न्यू बिगनर के लिए बनाया है और इसका ये लास्ट रहा पार्ट। और नेक्स्ट पार्ट में हम इसके लिए जो शूज़ हमने बनाए हैं, लॉन्ग शूज़ बनाए हैं, लॉन्ग सॉक्स, वो आपके साथ शेयर करूँगी। तो इस वीडियो में तो इतना ही, मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।